Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, बहुत सारे लोग हैं जो कि मैक्सिमम टाइम पे या लगातार high RPM पे ही अपने बाइक को चलाते हैं। आरपीएम जैसे कि 5000, 6000 या उससे ज़्यादा का आरपीएम, चाहे सिटी riding कर रहे हो चाहे हाईवे riding कर रहे हो, मैक्सिमम टाइम पे उनके बाइक का आरपीएम बढ़ा हुआ ही होता है। अब जिन्हें नहीं पता मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि आरपीएम का मतलब होता है रेवोल्यूशन पर मिनट। आसान लफ्जों में कहना हो तो एक मिनट में आपके बाइक के engine का जो क्रैंक शाफ्ट है वो कितनी बार घूम रहा है। 5000 बार घूमा तो आरपीएम 5000, 6000 बार घूमा तो आरपीएम हो गया 6000। साथ ही मैं ये भी क्लियर करना चाहूंगा कि जितना ज़्यादा आप थ्रॉटल लेते हो, जितना ज़्यादा एक्सेलेरेटर लेते हो, उतना ही ज़्यादा engine के जो क्रैंक शाफ्ट का आरपीएम बढ़ जाता है और उतना ही ज़्यादा हमें अपने बाइक से स्पीड मिलता है। अब यहाँ पे एक चीज़ क्लियर करना जरूरी है कि देखिए, जो 100, 125 या 150 सीसी के बाइक की बात करें तो इस तरह के बाइक के अगर हम लोग engine को 5000 या 6000 आरपीएम तक लेके जाते हैं तो हमें 50, 60 या 70 तक का स्पीड मिल जाता है। लेकिन अगर हम लोग 300, 350 सीसी के बाइक की बात करें तो वहां पे जब हम लोग 5000 या 6000 आरपीएम तक पहुंचते हैं तो हमें आसानी से 80, 90, 100 तक का स्पीड मिल जाता है। तो आगे इस वीडियो में आप इस बात का ख्याल रखें कि मैं स्पीड की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बेसिकली आरपीएम की बात करने वाला हूं, high RPM की। और इससे जुड़ा हुआ दो सवाल इंपॉर्टेंट है। पहला ये कि इस तरह से लगातार या मैक्सिमम टाइम पे अपने बाइक को high RPM में चलाने से क्या बाइक के engine को नुकसान होता है, क्या engine का लाइफ कम हो जाता है? और दूसरा सवाल इंपॉर्टेंट इससे जुड़ा हुआ यही है कि इस तरह से लगातार high RPM में बाइक को चलाने से बाइक का engine और engine के बाकी के पार्ट्स लंबे समय तक सेफ रहे, इसके लिए हमें किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। दोनों ही का जवाब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स देखिए, पहले जो सवाल है उसका जवाब यही है कि आप लगातार या मैक्सिमम टाइम पे अपने बाइक के अगर high RPM में चलाते हो तो उससे बाइक के engine को कोई भी नुकसान नहीं होता है या नहीं होगा, अगर आप कुछ बातों का ख्याल रखें। क्योंकि जब बाइक के engine को डिज़ाइन और मैन्युफैक्चर किया जाता है तो उसे इस बात को रख के भी डिज़ाइन किया जाता है कि high RPM में भी इसे लगातार चलाया जा सकता है। चाहे 100 हो, 150 सीसी की बाइक हो या 300, 400, 500 सीसी की बाइक हो, फर्क नहीं पड़ता है। आप सेफ्टी को ख्याल में रखते हुए और सेफ riding करते हुए लगातार high RPM में अपनी बाइक को चला सकते हैं बेफिक्र होके। लेकिन अब हम लोग आते हैं इंपॉर्टेंट दूसरे सवाल के ऊपर में। बेसिकली होता यह है कि लगातार high RPM में जब हम लोग अपने बाइक को चलाते हैं तो उससे ये होता है कि जो engine का टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है, engine ज़्यादा गर्म होने लगता है, जिसके वजह से engine के जितने भी इंटरनल पार्ट्स हैं इनका आपस में फ्रिक्शन यानी कि घर्षण होने लगता है, पार्ट्स का वेयर एंड टेयर होने लगता है, इनके पार्ट्स घिसने भी लगते हैं और इस वजह से engine और बाकी के जो पार्ट्स का लाइफ है वो कम होने लगता है। लेकिन इसे रोका जा सकता है, बहुत ही मुश्किल नहीं है, जस्ट कुछ चीज़ों का आपको ख्याल में रखना जरूरी होता है, जिसमें से कि पहला पार्ट है engine oil. अक्सर ये देखा गया है कि जो नॉर्मल या कम स्पीड में कम आरपीएम में रनिंग वाले जो बाइक होते हैं, अगर उनके engine oil को 5000 किलोमीटर में चेंज करने का ज़रूरत होता है तो इस तरह से लगातार high RPM में चलने वाले बाइक के engine oil को 3000, 3500 या 4000 किलोमीटर में ही चेंज करने का ज़रूरत पड़ जाता है, क्योंकि बहुत जगह तरह का प्रॉब्लम सामने आने लगता है। सबसे पहले तो engine oil की जो क्वांटिटी की बात कर ले तो अक्सर देखा गया है कि इतने high RPM में लगातार चलाने से जो engine oil का जो क्वांटिटी है engine के अंदर में वो कम होने लगता है, तो टॉपअप का जरूरत पड़ जाता है। साथ ही जो engine oil की जो क्वालिटी है वो भी जल्दी ख़राब होने लगता है, क्योंकि जैसा कि आपको पता ही है कि engine oil का काम यही होता है कि engine के जितने भी मूविंग पार्ट्स है उन पार्ट्स को वो फ्रिक्शन यानी कि घर्षण से बचाता है, वेयर एंड टेयर यानी कि घिसने से बचाता है, पार्ट्स में जो भी गंदगी है उस गंदगी को भी engine oil ही साफ करता है। साथ ही engine oil engine को ठंडा करने के भी काम में आता है। अब इतने सारे काम को ये करता है और करने के लिए कैपेबल भी है, लेकिन जब high RPM में ज़्यादा हीट हो जाता है तो फिर विस्कोसिटी वगैरह कम होने लगती है। इसलिए यहाँ पे मैं आपको ये एडवाइस देने वाला हूँ कि आपको फ्रिक्वेंटली हज़ार किलोमीटर के आसपास आपको क्या करना चाहिए कि engine oil के लेवल को चेक कर लेना चाहिए। बहुत ही मुश्किल नहीं है, मैंने वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही आप क्वालिटी को भी चेक कर ले। वैसे engine oil का जो रंग चेंज होते जाता है उससे हमें क्या पता चलता है, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो सबसे पहले तो आप engine oil को जरूर से चेक कर ले, उसका ध्यान में रखें, ठीक है। अब आगे के पॉइंट्स को बताने से पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि इस तरह के डाउट और क्यूरीज बहुत सारे लोगों को होता ही है। तो फ्रेंड्स, मैंने रिसेंटली Getclear App के साथ पार्टनरशिप किया है। इस ऐप में आपको मेरे अलावा इंडिया के टॉप मोस्ट ऑटोमोटिव एक्सपर्ट्स मिल जाएंगे और इस ऐप के जरिए आप मुझे और बाकी के एक्सपर्ट्स को ऑडियो कॉल, वीडियो कॉल और चैट के लिए आसानी से बुक कर सकते हो। बुक करने के बाद बुकिंग सेक्शन में मीटिंग क्रिएट हो जाएगा जहां से आप ज्वाइन कर सकते हो और इसके बाद वन ऑन वन कन्वर्सेशन के थ्रू आपके जितने भी डाउट्स है, जितनी भी क्यूरीज है वो मैं क्लियर करने वाला हूं। तो ऐप का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ऐप को आप जरूर से डाउनलोड कर ले। चलिए अपने टॉपिक की बात करते हैं। तो जो अगला पॉइंट है उसका ध्यान में आपको रखना है वो है कूलेंट का। जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि engine बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो अगर आपके बाइक में लिक्विड कूल engine सिस्टम को दिया गया है तो आप कूलेंट को भी सही टाइम पे चेक करें कि कूलेंट की क्वालिटी कैसी है, क्वांटिटी कितनी है, कहीं कम तो नहीं हो गया है, ये सब आप चेक करें, तभी आगे चल के जो engine का लाइफ आपको बेहतर देखने को मिलेगा। साथ ही अगर आपके बाइक में डिस्क ब्रेक को दिया गया है तो आपको ब्रेक फ्लूइड को भी चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि जब आप इतना high RPM में high speed में चलाते हो तो आपको हार्ड ब्रेकिंग करने का भी जरूरत अक्सर पड़ते रहता है। तो ब्रेक फ्लूइड की क्वालिटी कैसी है, क्वांटिटी कितनी है, ये भी आप जरूर से चेक कर ले। इसके अलावा आप ब्रेक शू को भी आप हमेशा चेक करते रहे, क्योंकि ब्रेक शू का जो रबर है वो ज़्यादा तो घिस नहीं गया, क्योंकि सेफ्टी के लिहाज से आप high RPM की बात हो रही है तो सेफ्टी भी जरूरी है। तो सेफ्टी के लिहाज से जो ब्रेक्स है उनका सही तरह से काम करना बहुत ज़्यादा जरूरी है।
फ्रेंड्स, इसके अलावा आप टाइमली चाहे तो लोकल गैराज से, चाहे ऑथोराइज सर्विस सेंटर से, जहां से आपको ठीक लगे आप servicing भी अच्छी तरह से जरूर कराएं अगर आप high RPM में लगातार बाइक को चलाते हो तो। जस्ट इन्हीं कुछ बातों का आपको ख्याल में रखना है। बाकी आपके जो बाइक का engine है वो high RPM को झेलने के लिए पूरी तरह से कैपेबल है, तो जस्ट आप बेफिक्र होकर चला सकते हैं, लेकिन सेफ्टी को ध्यान में जरूर रखें और बेवजह गलत जगह पे high RPM में या high speed में अपने बाइक को नहीं चलाएं। मैं यही एडवाइस करने वाला हूँ। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.